Hello friends, good evening. So ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है और ये फिनोमिनन मार्केट में काफ़ी बार देखने मिलता है, ठीक है। सो क्वेश्चन ये है कि orderflow में Absorption कैसे देखें और कैसे डिटेक्ट करें और क्या ट्रेड कर सकते हैं उसके बेसिस पे। तो एक छोटा सा एग्जांपल उसको लेके शेयर करेंगे। Okay, so first of all quickly to understand एक छोटा सा ब्रीफ की जो डेल्टा देखते हैं आप हर कैंडल में जो डेल्टा देखते हैं, डेल्टा क्या है? डेल्टा है उस कैंडल का market buyer minus market seller का डिफरेंस जो है वो है डेल्टा, ठीक है। तो और यही चीज़ जब हम हर कैंडल में जोड़ते जाते हैं, पहला कैंडल का डेल्टा वन मान लीजिए, दूसरा कैंडल का डेल्टा टू, तीसरा कैंडल का डेल्टा थ्री, दिन का, हाँ, हर दिन में डेल्टा जीरो से स्टार्ट करते हैं, वो टोटल बन जाता है आपका cumulative delta of the candle basically उस दिन का, सो नॉट द कैंडल, उस दिन का, ठीक है। हर कैंडल का डेल्टा जो भी जो जोड़ते जाएंगे वो क्यूमुलेटिव डेल्टा बन जाता है, ठीक है। सो हमें मार्केट में क्या दिखता है, मार्केट बायर्स मार्केट सेलर्स दिखता है। हमें जो नहीं दिखते हैं वो है limit buyers and limit sellers basically, ठीक है। तो उसका हम आ, आपका Absorption एग्जॉशन के बेसिस पे अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं कि हाँ यहाँ पर लिमिट बायर्स या लिमिट सेलर्स हैं। And that is where beauty of कि आपका art of reading the markets थोड़ा सा आता है, रीडिंग द orderflow थोड़ा सा आता है कि आप हर जगह ना देखें, सिलेक्टिव जगह देखें, कहाँ देखें और उसको कैसे इंटरप्रेट करें, ठीक है। That is where your understanding और मैच्योरिटी विद स्क्रीन टाइम ये सारी चीज़ें आती हैं। तो उसके बेसिस पे हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो मार्केट में रियल एक्चुअल जो सपोर्ट रेजिस्टेंस होते हैं वो एक्चुअली बायर्स और सेलर्स के कारण होते हैं, मेरे आपके लाइन खींचने से नहीं होते हैं, ठीक है। सो वो एक्चुअल सपोर्ट और रेजिस्टेंस का हम थोड़ा अंदाजा या अनुमान लगा सकते हैं और उसके बेसिस पे हम अपनी ट्रेड की प्रोबेबिलिटी या आउटकम बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो आज का एक क्लासिक एग्जाम्पल ले लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल कि आज मान लीजिए मार्केट क्या हुआ था, यहाँ पर आपके 900 के आसपास खुला, ऊपर गया 960 970, वापस यहाँ नीचे आया, ठीक है। एंड आपके यहाँ पर जब यहाँ पर आया वही हमारा, हम वहाँ पर देखना चाहते हैं Absorption हो रहा था, हमने ग्रुप में बोला कि यहाँ पर थोड़ा Absorption है तो सपोर्ट हो सकता है, and then I think we got a good pull back trade, ठीक है। तो अब अगर यहाँ तक देखते हैं मार्केट को, यहाँ पर देखिए आपकी टोटल डेल्टा लगभग इस कैंडल से पहले विच इज अराउंड 900 के आसपास माइनस तीन सौ के आसपास हो गई थी, राइट, ठीक है। और जब यहाँ जब तक इसके डेज लो पे आई, यहाँ पर आई लगभग ये माइनस पाँच सौ हो गए, मतलब क्या ये सिर्फ 40-50 पॉइंट ट्रैवल करने में मार्केट ने माइनस टू हंड्रेड के डेल्टा एक्यूमुलेट कर लिया, लेकिन प्राइस उतनी नीचे नहीं गई। इसका मतलब क्या हुआ कि आपका यहाँ पर कोई प्लेयर्स हैं जो अब्जॉर्ब कर रहे हैं प्राइसेस को, लिमिट बायर्स हैं जो कि हर सेलर्स इतने सेलिंग के बावजूद भी प्राइस को नीचे नहीं पुश कर पा रहे हैं, तो सेलर्स को अब्जॉर्ब कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक क्लू होता है। सेकंड क्लू क्या है कि हम देखते हैं इस किस लेवल पे ये हो रहा है। ये हम देखेंगे ये लेवल कहाँ पर था, कल के हाई, कल के क्लोज के आसपास यहाँ पर ये एक्शन हो रहा था। So that is another clue की ठीक है, जब कल जहाँ क्लोज हुआ वहाँ पर अभी क्योंकि हाईएस्ट पॉइंट पे भी क्लोज हुआ था, मतलब वहाँ पर बायर्स प्रेजेंट है जो इस लेवल पे बाई करना चाहते हैं, ठीक है, ओके। सो अब ये आपका ट्रेड सेटिंग होगा। Now what you need to do is to find an opportunity कि बस ठीक है ये सब तो हो गया, अब, अब, अ, यहाँ से क्या बायर्स डोमिनेट करके मार्क प्राइसेस को पुश कर सकते हैं या सेलर्स डोमिनेट करेंगे। अगर बायर्स डोमिनेट करेंगे तो प्राइसेस ऊपर पुश होगी। अगर इवेंचुअली सारी लिमिट बाइंग खत्म हो जाती है फिर भी सेलिंग होते रहती है, सेलिंग होते रहती है, तो ये लेवल ब्रेक करके मार्केट एक अच्छा सा फॉल दे सकता था, ठीक है। सो ये आपका दो प्रोबेबिलिटीज हो जाती है। लेकिन अब यहाँ पर हमने सिंस हमने एक थीसिस बनाया कि चलिए यहाँ Absorption हो रहा है, मतलब सपोर्ट है, अब हम बाई साइड ट्रेड के लिए यहाँ देखेंगे। बाई साइड ट्रेड कैसे देखेंगे? अगर आप देखेंगे <coughs> ये सारे बड़े बड़े डेल्टास के बाद अचानक डेल्टास कम हो गया, माइनस थ्री के, माइनस थ्री के, फिर एक बाइंग आई प्लस फाइव के, फिर छोटी सी बाइंग माइनस नाइन के, all these small deltas happening and then you have a large buying deltas coming in. Okay, so overall price भी इस लेवल के ऊपर चली गई, ये बाई डेल्टा भी आई। So now you can buy at you know this level और this level immediately and with a stop loss below this, ठीक है, and then look for a trade up basically from these levels. Okay, तो ये आपको ट्रेड अपॉर्चुनिटी ऐसे होता है। सो बाई सेल साइड में हमारा क्या हुआ डेल्टा कि हमारी प्राइस ज़्यादा नीचे नहीं गई, प्राइस वहीं घूम रही है, लेकिन आपकी डेल्टा नीचे जाते जा रही है, ठीक है। तो हम वेट करते हैं इसका सेलिंग का रुकने का, एंड then आप एक रिवर्सल ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। बाई साइड में इसका एग्जैक्टली ऊपर उल्टा होता है, आपकी प्राइस वहीं वहीं घूम रही है, ज़्यादा ऊपर नहीं जा रही है, लेकिन आपकी डेल्टा ऊपर जाते जाती है, ठीक है। तो आप वेट कर सकते हैं जब ये एग्जॉशन हो जाए, ख़त्म हो जाए, फिर आप वापस वहाँ से ट्रेड ले सकते हैं। छोटा सा ट्रेड है, छोटा सा एग्जाम्पल है guys, hope you like it, ठीक है, थैंक यू।